तो हेलो फ्रेंड्स मैं आपका दोस्त राधेशाम भौसार तो मुझे बहुत लोगों के क्वेश्चन आते हैं कि सर लेंडलीन कमपनी के के केमिकल बताई या फिर ना काम आये ईस से बिग्स ऐसे हैं या कुछ स्केश्चन आते हैं किया व वे बताती है है सिस्चन वादेजियन में करता है मैने रुम ρ है उनकी है कशन रो हसard है द्थो बनाता हो और अनкими यह मेरे पास इतने यह स्टेंड रिमोर्स है इन में के बहुत सारे स्टेंड रिमोर्स जो है जो मैंने यूज़ किया है उनका रिज़र्ट अच्छा है तो चलो मैं अभी यह वन बाइ वन आपके इंटरिडूस करता हूं तो यह प्रोटी-फ्री बहुत से लोग मुझे फर ब्लड स्टेंड के लिए है ये तो आप इससे ब्लड स्टेंड रिमूव कर सकते हैं और कुछ ऐसे होते हैं कि कपड़े के ऊपर भी डिपेंड होता है कि कपड़े के ऊपर कोई कपड़ा होता है वो जल्दी से स्टेंड छोड़ता है कोई कपड़ा होता है जल्दी से स्ट के लिए रेडलिक कमपनी का है तो चलो और दूसरा है करी फ्री करी जो ब्लड स्टेन रिमवर का जो अभी तक मेरे पास ऐसा कोई स्टेन आया नहीं है अगर आएगा तो मैं उसकी जरूरी वीडियो बनाऊँगा और ट्राय भी करूँगा तो यह प्रोटी फ्री है प्री कर्मख ऑल दूसरा है करी बनाई तो मैंने जीन्स के ओपर और संब्री का स्टेन था करी का तो इस से मैंने पुड़ो बनाई है करी कि यह स्टेन और स्टेन कंवरcą में जो भी जाते है कब़ते है lebih तो हम इसे रिमो कर सकते हैं, दूसरा है इंक स्टेन प्री यह इंक स्टेन आपको यूज करना है इंक प्री तो आपको नीचे एक वाइट कॉटन का या कोई तर्किश का ऐसा कपड़ा लेना होगा, ड्राइ कपडे राइ स्टेंड पर ही आप यह सॉलूशन डालिए जैसे जैसे स्टेंड हलका होता जाएगा उपर से कॉटन से उसको स्क्रब कीजिए और कुछ इसी तरह से इसकी मेध्यड है और फिर जल्दी से कपडे को वाश कर लिजिए यह इंक स्टेंड फ्री है इंक कपड़ों पर यह कही पर शेफ कोर्ड पर भी खाने का स्टेंड लग जाता है तो यह निकाल सकते इसको लिजिए अब दिक अलग ही मिध्यड है जो मुझे अभी घंशाम सर घंशाम सरजी ने सम्झाया सस्टी सरजी ने सम्झाया तो जहां पर भी कारवन का स्टेंड हो कि अपना जो कोईन होता है या फिर रहता से नापूल से आप उसको स्क्रब कर सकते हैं स्टेन हलिका हलिका होगा फिर आप वाश कर सकते हैं पिर उसके बाद में यह विवेरेज फ्री है ती वी वेरेज लाइकर टी एंड कॉफी स्टेंड रिपॉर्ट ये कलर कपडों के उपर भी चलेगा और ये सारे जो मटेरियल है वो कलर क्लोज के लिए भी है और वाइट क्लोज के लिए भी है तो ये वी वेरेज टी एंड कॉफी का जो स्टेंड होगा कपडों पे तो वो निकालने के लिए काफी अच्छा है मैंने यूज़ भी किया है इसमें से तो मुझे रिजट मिला है उसके बाद में जनरल फ्री अगर जनरल कोई भी स्टेंड हो तो आप ये यूज़ कर सकते हैं मल्टी परपस स्टेंड रिमोर है कोई भी स्टेंड हो तो आप इसे यूज़ कीजिए अच्छा है रिजट मिला तो फिर आप अपलाई कीजिए रेगुलरली कोई प्रॉब्लम नहीं और उसके बाद में ये रस्ट प्री है रस्ट प्री का है बहुत मुझे बहुत अच्छा उड़े भी बनाई है और छोटे मोटे भी बारिश के दिनों में ये स्टेंड आ ही रहे है मेरे पास तो इसका बहुत ही अच्छा रिजट मुझे मिला है और ज्यादा लगता भी नहीं है और उसके बाद में ये प्योजी फ्री है पेंट ऑईल और ग्रीस स्टेंड रिमोव स्टेंड के उपर भी गनरल स्टेंड वादा यूज़ कर सकते हैं तो इसी तरह के रेडलेन कंपणी के स्टेंड रिमोर्स हैं पर अगर पर्चस करेंगे तो उसकी कॉंटिटी थूड़ी ज्यादा रहेगी तो ये पर्चस कहां से करना है तो नीचे नंबर आ रहा होगा 37 ज स्टेंड रिमोर्स है जो मैंने मंगवाए नहीं है मेरे पास नहीं है अवेलेबल लेकिन आप उनसे इंक्वाइर कर सकते हैं और पर्चस कर सकते हैं जो जो स्टेंड इमोर्स में यूज़ किया हूं करूंगा आगे तो उनकी में स्पेसिफिक वीडियो बनाऊंगा लेकिन आपकी इंक्वाइन थी स्टेंड इमोर्स के बारे में केमिकल्स बताओ मुझे ऐसा बहुत लोग मुझे पूछते हैं आयदी ने से मेसेज़ आते रहते हैं तो यह केमिकल्स है प्रोटी करी इंक कारबन बीवेरेज जनरल रस्ट और प्योजी सारों सभी का एक्स्प्लीने सब्सक्राइब जरूर कीजिए एससी वीडियो में रेगूलरली लाता रहता हूँ थाइनक्यू प्रेंट्स गॉट बेस यूओ अल ठैक्यू और इसके अलावा मैं बेसिक मेटरियल से भी स्टेंड रिमोट करता हूँ वो भी वीडियो मेरी रेगूलरली में अपलोड करते रहता हूं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी इंफर्मेटीव वीडियो के लिए थैंक यू ब्रेंट्स गड़ ब्लेस यू अल थैंक यू